नमस्कार सर,
नमस्कार जी।
क्या नाम है सर आपका?
सर मेरा नाम Chandra Pal जाट है और मेरा गांव खोड़समा, जिला शामली, उत्तर प्रदेश।
सर, Sant rampal ji maharaj की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
Sant rampal ji maharaj की शरण में आने से पहले जी मैं डेरा सच्चा सौदा सिरसा से जुड़ा हुआ था जी, और जो संत गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसा है उनसे मैंने नाम दीक्षा ले रखी थी जी।
डेरा सच्चा सौदा सिरसा से आपने कब नाम लिया और उस नाम विधि से आपको क्या लाभ और हानियाँ हुई?
डेरा सच्चा सौदा से मैंने 2010 में नाम लिया था जी, और उससे मुझे कोई लाभ नहीं हुआ जी। और मेरे को वहाँ पे जाने के बाद में एक हेपेटाइटिस सी जिसको बोलते हैं, एक लीवर कैंसर, वो बीमारी मुझको वहीं पे जाके लग गई थी जी।
जो लीवर कैंसर आपको हुआ, उस बीमारी के साथ आप डेरा सच्चा सौदा सिरसा में कितने दिन तक रहे और उसका आपने क्या क्या उपचार कराया?
वो जो बीमारी मुझे हुई थी जी वो लास्ट में हुई थी जी मुझे, जब 3-4 साल में उसमें सेवा में रहा जी। और मैं अपने गांव का जो है भंगीदास भी था जी, मैं सेवा करते थे जी, लेकिन उसके चलते हुए जी मुझे वो बीमारी लग गई जी। और उसके बाद में जी फिर मैं जो है ऐसे ही मैंने पंत में हॉस्पिटल है दिल्ली है पंत जी, और जसवंत राय मेरठ है जी, वहाँ पे मैंने अपने टेस्ट कराए जी, तो वहाँ पे वो बीमारी क्लियर हो गई थी जी। तो उसके बाद में जी मैं यहाँ पर जो मेरठ से जी, वहाँ से मुझे 12,000 रुपये का एक इंजेक्शन लगता था जी 7वें दिन, वो इंजेक्शन लगवाए जी, लेकिन मुझे वहाँ से भी कोई लाभ नहीं हुआ जी। उसके बाद में बीमारी के चलते हुए जी मेरी घर पर थोड़ी लड़ाई हो गई जी। उसके बाद लड़ाई होने के बाद में मैंने सोचा जी कि मैं इस बीमारी से परेशान था ही जी, और परेशानी मुझे बढ़ गई जी, और दिमागी तौर पे मैं एक मेंटली स्थिति में पहुंच गया जी। और मैंने सोचा कि छोड़ो, अब यहाँ से घर से निकल के मैं सिरसा जाने के लिए तैयार हो गया जी। और सिरसा जाने के बाद में जी, सिरसा जाने के लिए जैसे मैं तैयार होया जी, तो मैंने सोचा कि वहीं पे जाके सेवा करूँगा और अपना ये बीमारी है, अपना टाइम वहीं कट जाएगा। लेकिन जैसे ही मैं सिरसा के लिए तैयार था जी बैठने के लिए गाड़ी में, तो ऐसे ही मेरे दिमाग में आया जी कि भाई ये Sant rampal ji maharaj का आश्रम है बरवाड़ा में, क्यों ना वहाँ जाके एक बार देखा जाए। और मैं वहाँ पे दरबार में जाने के लिए तैयार हो गया बरवाड़ा आश्रम में। तो जैसे ही मैं बरवाड़ा आश्रम में गया, वहाँ जाने के बाद में जी मुझे एक अजीब शांति प्राप्त हुई जी मुझे, और मुझे बहुत अच्छा लगा जी वहाँ पे जाके। और वहाँ पे जो भगत थे, वो भगत जी ने मेरे से पूछा, भाई तुम उपदेश लोगे या सत्संग सुनोगे? तो मैंने बोला जी मैं सत्संग सुनूंगा जी। तो जी मैं वहाँ पे सत्संग का टाइम था जी उस टाइम, 3 दिन के बाद में सत्संग शुरू होना था जी। तो जैसे ही 3 दिन बाद सत्संग शुरू होया जी, तो हम सत्संग जैसे ही सुना जी। सत्संग सुनने के बाद जी मैंने तुरंत नाम ले लिया जी। और जैसे ही मैं नाम लेने के बाद आशीर्वाद लेने के लिए गुरुजी से गया जी, और मैंने अपनी बीमारी के बारे में बताया कि गुरुजी मुझे ये बीमारी है जी, और डॉक्टरों ने लास्ट स्टेज बता दी। तो जैसे ही गुरुजी ने मेरे सर पे हाथ रखा, मुझे ऐसा लगा मुझे पूरे शरीर में एक ठंडक सी पड़ती दिखाई दी, और मुझे पूरा विश्वास हो गया कि अब मुझे मेरी बीमारी साफ हो गई। उसके बाद सर जी मैंने 3 दिन तक मेरे आंसू नहीं सूखे। उस परमात्मा की इतनी दया हुई कि उसके बाद में मैंने आज तक कोई टैबलेट, कोई दवा नहीं ली, और उस बीमारी का मुझे नहीं पता वो कहाँ गई और कहाँ नहीं। Sant rampal ji maharaj की इतनी दया हुई जी कि हर रोज़ छोटे छोटे चमत्कार मेरे साथ होते रहे जी। चमत्कार और बताता हूँ मैं सर आपको। सर एक बार ऐसा हुआ कि हमारी भैंस बीमार हो गई, और भैंस बहुत बीमार हो गई। डॉक्टर ने जवाब दे दिया कि भाई अब ये मुश्किल है इसका बचना। तो जी मुझे अंदर से इतना वो हुआ जी कि Sant rampal ji maharaj की जो मैंने जहाँ पे जोत लगाई हुई थी वहाँ पे जाके मैंने दंडवत किया जी। और दंडवत करने के बाद में जी मुझे रोना आ गया जी, मेरे आंसू टपकने लगे जी। तो परमात्मा ने, Sant rampal ji maharaj ने इतनी दया की कि थोड़ी देर में भैंस उठ खड़ी हुई जी, और उस दिन के बाद वो भैंस कभी बीमार नहीं हुई जी। तो ये Sant rampal ji maharaj की दया है जी, जो ऐसे ऐसे चमत्कार किए जी। इससे पहले कभी मेरे साथ कोई ऐसा चमत्कार नहीं हुआ जी। मेरे एक बहुत पुराना दर्द था जी, पैर में दर्द रहता था जी, यहाँ से कुल्ले से दर्द चलता था जी, और पूरे पैर में दर्द रहता था जी। Sant rampal ji maharaj ने, गुरुजी ने जो ऐसे हाथ लगा के अपने और कहा चलो बेटा ठीक हो जाएगा। तो उसके बाद में मेरा दर्द बिल्कुल, मुझे यही नहीं पता कहाँ गया कहाँ नहीं, और एकदम से मैं बिल्कुल ठीक हो गया। और उसके बाद आज तक मुझे वो दर्द नहीं हुआ। और मुझे पता लगा जी भक्ति क्या होती है और भगवान क्या होता है जी।
जैसा कि संसार और आपके गांव के लोग भी आपको कहते होंगे कि Sant rampal ji maharaj जेल में हैं और आप Sant rampal ji maharaj की भक्ति अभी भी कर रहे हैं, तो आपका क्या कहना है कि Sant rampal ji maharaj जेल से बाहर आएंगे?
हाँ जी, हमें पूरा विश्वास है जी, और पूरा संसार देखेगा जी, क्योंकि जब सूर्य निकलता है उसको पूरी दुनिया देखती है जी। और ये ज्ञान ऐसा वैसा ज्ञान नहीं है जी, ये गॉड गिवन ज्ञान है जी। और इसको एक दिन ये पूरा संसार मानेगा और पूरा संसार एक होकर इस भक्ति को करेगा।
जैसा कि आपने बताया, पहले आप धन धन सतगुरु सच्चा सौदा सिरसा से जुड़े थे, उसके 4 साल बाद आपने Sant rampal ji maharaj से नाम उपदेश लिया। तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि इन दोनों की भक्ति में या अन्य किसी और चीज़ में आपको क्या फ़र्क दिखाई दिया?
वो सर फर्क तो बहुत है जी, मैं आपको बताऊं जी, क्योंकि वहाँ पर तो नाच गाना होता था जी, और अलग अलग से ये पैसे कमाने का धंधा था जी। टोकन लेके खाना मिलता था जी, टोकन से चाय मिलती थी जी। सब बड़ी बड़ी कैंटीनें थी जी, शाही कैंटीनें अलग थी, वैसी कैंटीनें अलग थी जी। तो उनमें सब में पैसा कमाया जाता था जी। और घंटों घंटों कई कई दिन तक वहाँ पर भक्तों से जो है सेवा के नाम पर कमाई कराई जाती थी जी। वहाँ पर एक मिर्च के भी 100-100 रुपये और एक का जो वहाँ पे संतरा दे दिया उसने, संत राम रहीम ने अगर उसके हाथ लगा दिया तो वो भी कई कई हजार रुपए का संतरा वहाँ पे वो दे दिया जाता था जी। और वो जो वहाँ के जो उनसे जुड़े थे जी, अनुयायी थे जी, वो कई कई हजार रुपए में एक एक संतरा खरीदते थे जी। ये एक सच्चा सौदा नहीं था जी, ये एक झूठा सौदा था जी। सिरसा में ये डेरा सच्चा सौदा में मुझे बीमारी लग गई थी जी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया जी, मेरे को हेपेटाइटिस सी हो गया था जी, और मैंने वहाँ पे रहते हुए जी वो बीमारी बढ़ती चली गई जी, और उसका कोई मतलब ठीक नहीं हुआ जी। और यहाँ Sant rampal ji maharaj के आश्रम में बरवाड़ा में आने के बाद में जी मेरी वो बीमारी बिल्कुल समाप्त हो गई जी, और उस दिन से आज तक मुझे कोई टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी जी। जबकि Sant rampal ji maharaj के जो आश्रम है जी, उनमें ऐसा नहीं था जी, वहाँ पे फ्री खाना था जी, बहुत अच्छा खाना था और उससे कोई पैसा नहीं लिया जाता था जी। तो ये वहाँ पे और दोनों में ये बहुत बड़ा फ़र्क है जी। और वहाँ पर Sant rampal ji maharaj के आश्रम में सच्ची भक्ति बताई जाती है जी और सच्ची भक्ति कराई जाती है जी।
संसार में आज देखने को मिलता है कि बहुत सारे दुख हैं और जैसा कि Sant rampal ji maharaj के शिष्यों से मिलते हैं तो ये पता चलता है कि उनके साथ बहुत सारे chamtakar होते हैं और Sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद बहुत सुख होते हैं। तो आप इस संसार को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं इस समाज को यही संदेश देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने सभी देवी देवताओं की, सभी बाबाओं की, भूत प्रेत सब पूज के देख लिए होंगे। मेरे ख्याल से कोई भी ऐसा नहीं होगा जो ये पूजा करता हुआ, ब्रह्मा विष्णु महेश की पूजा करता हुआ और कोई घर खुश हो या उस घर में कोई खुशी हो, क्योंकि ये काल का युग है और यहाँ पर सपने में भी खुशी नहीं हो सकती। तो मैं पूरे भक्त समाज को यही संदेश देना चाहता हूँ कि वो Sant rampal ji maharaj की शरण में आए और ये जो शास्त्र अनुकूल भक्ति है इसे करे और अपने दुख मिटाए और परमात्मा की शरण में आए।
जैसा कि Sant rampal ji maharaj अभी जेल में हैं, तो इस संसार के लोग अगर Sant rampal ji maharaj से जुड़ना चाहें तो वह कैसे जुड़ सकते हैं?
आप जो ये सत्संग देख रहे हैं टीवी पर, इसमें जो ये पट्टी चल रही है, इस पर जो ये नंबर हैं, इन नंबरों पर कांटेक्ट करके आप अपने नज़दीकी नाम दीक्षा केंद्र से नाम ले सकते हैं और Sant rampal ji maharaj से जुड़ सकते हैं।
धन्यवाद जी।
नमस्कार।